नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। धान का कटोरा कहे जाने वाले काराकाट में जेठ की दोपहरी में सियासी फसल काटने की होड़ है। भोजपुरी और मगही की मिश्रित संस्कृति वाला यह इकलौता संसदीय क्षेत्र है जिसे सोन की धार दो हिस्सों में बांटती है। यही कारण है कि सियासी जानकार अभी भी यहाँ के मतदाताओं के मन की थाह नहीं लगा पाए हैं। मतदान एक जून को है। मतदाताओं ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। रणवीर सेना और एमसीसी के खूनी भिड़ंत का गवाह रहे इस क्षेत्र के ग्रामीण अब रतजगा नहीं करते हैं। हालांकि जातीय गोलबंदी अभी भी चरम पर है। काराकाट में भाकपा माले के Raja Ram Singh और आरएलएम के Upendra Kushwaha के बीच भोजपुरी सुपरस्टार pawan singh की एंट्री से सियासी समर रोचक बन गया है। बीजेपी से बागी होकर चुनाव मैदान में निर्दलीय उतरे पवन ने मुकाबले को त्रिकोणीय बना दिया है। भोजपुरी भाषी और मगही इलाके के घरों में बजने वाले पवन के गीत उनकी लोकप्रियता का ग्राफ बताने के लिए काफी हैं। यही महागठबंधन और एनडीए के प्रत्याशियों को परेशान किए हुए हैं। यह क्षेत्र यादव, राजपूत और कोयरी बहुल्य है। मुस्लिम वोट भी यहां बड़ी संख्या में है। वैश्य, चंद्रवंशी, मल्लाह, अति पिछड़ा वर्ग और दलित आदि परिणाम को निर्णायक मोड़ देते रहे हैं। तीनों अपने कोर वोटरों को एकजुट करने में लगे हैं। सेंधमारी के प्रयास में दिन रात लगे हुए हैं। निर्दलीय पवन ने फिल्मी सितारों का जमावड़ा भी लगा दिया है। इसी कारण एनडीए और महागठबंधन के नेताओं को ज्यादा पसीना बहाना पड़ रहा है। डेहरी में पीएम मोदी की सभा के दिन ही गोड़ाड़ी मैदान में फिल्मी सितारों को उतारकर उन्होंने मजबूत उपस्थिति का संकेत दिया। एनडीए के कोर वोट में बिखराव को रोकने के लिए उपेंद्र के समर्थन में डेहरी में पीएम मोदी तो दाऊदनगर में अमित शाह आ चुके हैं। योगी, राजनाथ, नड्डा की सभा प्रस्तावित है। राजपूत नेताओं को काराकाट में जनसंपर्क करने को कहा गया है। pawan singh के प्रचार में उतरे सितारों की फौज में अभिनेत्री काजल राघवानी, पाखी हेगड़े, अंकुश राजा, अनुपमा यादव, अरविंद अकेला कल्लू, शिल्पी राज आदि हैं। राजाराम के पक्ष में आरजेडी नेता तेजस्वी यादव और मुकेश सहनी और माले महासचिव दीपांकर की कई प्रखंडों में सभा हो चुकी है। माले जुलूस निकाल वोटरों को एकजुट करने में जुटा है। स्थानीय राजनीति इसे विक्रमगंज व ओबरा में प्रभावित करती दिख रही है। ओबरा विधानसभा चुनाव में यादव और कुशवाहा जाति के प्रत्याशी आमने सामने रहे हैं। इसका असर इस चुनाव पर भी दिख रहा है। माले की पुरानी छवि की परछाई राजाराम का पीछा नहीं छोड़ रही है। एनडीए के कोर वोटर खासकर कुशवाहा और राजपूत के मन में उहापोह है। इन्हीं कारणों से उपेंद्र को कहीं-कहीं नाराजगी झेलनी पड़ रही है। वे अब की बार क्षेत्र में रहने और आते रहने का वादा करते फिर रहे हैं। इस तरह तीनों प्रत्याशी परिणाम अपने पक्ष में करने में जुटे हैं।
मतदाता यह भांपने में लगे हैं कि कौन कितना वजनी है, पवन भीड़ को वोट में कितना बदल पाते हैं। कोर वोटरों को एकजुट रखने और वोट की सेंधमारी करने में जो सफल होगा वही काराकाट का किंग बनेगा। क्षेत्र में तीनों के समर्थक मुखर दिखे। विरोध और समर्थन के अपने अपने तर्क हैं। विक्रमगंज के बलिराम कुशवाहा की नाराजगी एनडीए प्रत्याशी से दिखी। हालांकि वे कहते हैं कि उपेंद्र को राष्ट्रीय स्तर के नेता होने का फायदा मिलेगा, मोदी के नाम पर लोग वोट देंगे। घोसिया खुर्द के बटेश्वर पटेल कहते हैं कि वोट महंगाई के खिलाफ पड़ेगा। ओबरा विधानसभा क्षेत्र में Raja Ram Singh का घर है। यहाँ के तरार में सभी वर्ग के लोग हैं। मनोरंजन प्रसाद राष्ट्रीय हित को देखते हुए वोट देंगे। वहीं ललन को ऐसा देता चाहिए जो आगे भी उनका ख्याल रखे। नबीनगर में पवन के गाने ज्यादा बज रहे थे। आरएलएम प्रमुख Upendra Kushwaha तीसरी बार काराकाट से चुनाव मैदान में हैं। वर्ष 2014 में वे एनडीए प्रत्याशी के तौर पर चुनाव जीते। वर्ष 2019 में महागठबंधन प्रत्याशी के तौर पर चुनाव हार गए। कुशवाहा राज्यसभा, बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद के सदस्य भी रह चुके हैं। वैशाली जिले के महनार प्रखंड के जायज गांव के रहने वाले हैं। महागठबंधन प्रत्याशी भाकपा माले के Raja Ram Singh ओबरा के दो बार के विधायक रह चुके हैं। काराकाट लोकसभा क्षेत्र से तीन बार किस्मत आजमा चुके हैं। जहानाबाद लोकसभा का चुनाव भी उन्होंने लड़ा था, उन्हें सफलता नहीं मिली। वे वर्ष दो उन्नीस सौ पंचानवे और 2000 में ओबरा विधानसभा से विधायक रहे। औरंगाबाद जिले के एकौनी गांव के रहने वाले हैं। अब बात करते हैं Pawan Singh की। निर्दलीय प्रत्याशी पवन सिंह भाजपा से टिकट नहीं मिलने पर नाराज होकर चुनाव मैदान में हैं। उनकी पहचान भोजपुरी सुपरस्टार के रूप में है। Pawan Singh का जन्म आरा जिले के जोकहरी में हुआ था। उन्होंने देवरा बड़ा सतावेला, भोजपुरिया राजा जैसी प्रमुख भोजपुरी फिल्मों में अभिनय किया है। 2014 में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की थी। जाति के शोर में दबे हुए मुद्दे, जाति के शोर में अन्य मुद्दे दब गए हैं। क्षेत्र के लोगों को टीस है कि डालमिया नगर में कब रेल पहिया कारखाना शुरू होगा, नोखा की दम तोड़ चुकी चावल मिलें कब रफ्तार पकड़ेगी। किसानों को सालों भर सिंचाई के लिए पानी नहीं मिलना भी एक समस्या है। कदवन डैम की वर्षों पुरानी मांग अभी भी फाइलों में बंद है। विक्रमगंज के पास कंडा डीह के निर्मल यादव टेम्पो चालक हैं। कहते हैं पवन के पीछे लइकन पागल बा, ऐसे अभी देख रहे हैं किसका पलड़ा भारी होगा। विक्रमगंज गांव के ही नूर मोहम्मद कहते हैं कि जो विकास कराएगा उसी को वोट गिरेगा। अभी यहां माले के विधायक हैं, पवन भी प्रयास कर रहे हैं। उनके पक्ष में कई यादव गांवों में भी सभाएं हो चुकी हैं। नोखा के चंद्रमा सिंह यादव व खुर्शीद आलम खुलेआम महागठबंधन की तरफदारी करते दिखे तो टुड्डू कुमार और जितेंद्र सिंह एनडीए व पवन के।
तीन बार से एनडीए का कब्जा परिसीमन के बाद इस सीट पर 2009 से अब तक हुए तीन चुनावों में एनडीए और कुशवाहा जाति के प्रत्याशियों का कब्जा रहा है। दो बार 2009 और उन 2019 में जदयू के महाबली सिंह और एक बार 2014 में आरएलएसपी के Upendra Kushwaha यहां से सांसद चुने गए हैं। 2019 में हार के बाद Upendra Kushwaha इस बार एनडीए के रथ पर सवार हैं। तो अब देखना होगा कि इन तीनों में कौन काराकाट का किंग बनता है। अभी तक पत्ता नहीं खुला है मतदाताओं का, लेकिन तीनों एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं। देखिए क्या होता है। एक जून को मतदान है और चार जून को नतीजे आ जाएंगे। आपको क्या लगता है काराकाट का किंग कौन बनेगा? कमेंट करके जरूर बताएं। ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहे darsh news.